Hello and welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम आपको पफ स्लीव की कटिंग एंड stitching सिखाने वाले हैं। सो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो सबसे पहले आपको नॉर्मली डबल फोल्ड में रखना है कपड़े को। उसके बाद हमने चार फोल्ड में रख दिया है कपड़े को। नॉर्मली जैसे हम स्लीव के लिए रखते हैं कपड़ा, उसी तरीके से आपको रखना है। तो मैंने यहाँ पे फोर फोल्ड में रख लिया है कपड़े को। अपनी ओर मैंने वन साइड ली है। हमें ऊपर की ओर एक्स्ट्रा लेना है कपड़ा चार इंच। जो भी आपके स्लीव की लेंथ है उसमें आपको चार से पाँच इंच एक्स्ट्रा लेना है पफ के लिए। उसके बाद आपको लेंथ लेनी है। तो मेरे पास टोटल लेंथ है तेरह इंच। तो मैंने नौ इंच यहाँ पे, साढ़े नौ इंच पे लेंथ ली है और चार इंच मैंने पफ के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है। आप अगर ज़्यादा पफ चाहिए आपको तो आप ज़्यादा भी लेंथ ले सकते हैं। तो नीचे की ओर मैंने गोलाई ली है, जो भी आपके स्लीव का गोलाई है उसका आधा लेना है। उसके बाद जो हमने लेंथ ली थी स्लीव की, वहाँ पे आपको इस तरह से एक निशान लगाना है। ऊपर की ओर जो कपड़ा है वो हमारा पफ के लिए है। तीन इंच पे हम डाउन करेंगे गोलाई के लिए। तो यहाँ पे इस तरह से एक निशान बना लेना है। उसके बाद यहाँ पे आर्मोल का मेज़रमेंट लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है साढ़े सात इंच। यहाँ से यहाँ तक आपको गोलाई कर देनी है। ये वाले निशान को यहाँ मिलाते हुए डेढ़ इंच मार्जिन लिया है। अब हम यहाँ पे जो हमने पफ के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था वहाँ पे हमने साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाएंगे और इस गोलाई को यहाँ पे मिला देना है। पहले तो हमने नॉर्मल स्लीव की ड्राफ्टिंग की थी, उसके बाद हमने ये ऊपर की ओर एक्स्ट्रा कपड़े में गोलाई कर दी है। बस यही एक चेंजेस करना है और कोई चेंजेस नहीं करना है आपको पफ स्लीव में। तो जो हमने कटिंग करनी है वो इस वाली पे करनी है। तो अब हमने कटिंग कर लेनी है। तो आप देख सकते हैं हमारी पफ स्लीव की कटिंग हो गई है। यहाँ पे हमने कट लगाना है जो हमारी मेन लेंथ है स्लीव की, ये आपको कट ज़रूर लगाने हैं। अब हम stitching करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हैं तो फ्रंट आर्मोल की साइड की गहराई कर सकते हैं। हाफ इंच करना है, ज़्यादा नहीं करना है। आपको पहले निशान लगा लेने हैं।
अब ये जो हमने कट लगाया है, वहाँ से आपको प्लीट्स लगाने हैं पतले पतले प्लीट्स लगाने हैं। इस तरह से आपको लगाने हैं ऊपर की ओर मुंह करते हुए प्लीट्स का। जो हमारा स्लीव का सेंटर है, वहाँ तक आपको सारे प्लीट्स डालने हैं और किसी पतले पेचकस की सहायता से आप इसे डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने छोटी छोटी प्लीट्स ही डालने हैं। अगर आपको ज़्यादा प्लीट्स चाहिए तो आप थोड़ा सा जो हमने चार इंच कपड़ा लिया था, वहाँ पे आप पाँच से छः इंच ले सकते हैं। उसके बाद जो हमारा कट आया है सेंटर का, वहाँ से हमने अपोजिट साइड से डालनी है इस तरह से। दोनों तरफ का जो प्लेट्स का मुंह है वो आमने सामने होना चाहिए। इस तरह से आपको ये डालनी है ताकि पफ जो है वो उभर के आए। तो आपको वहीं तक डालनी है जहाँ तक आपने कट लगाया था। आप देख सकते हैं ये पफ कुछ इस तरह से नज़र आएगा। मुझे यहाँ पे ज़्यादा पफ नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं बनाया है। आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो इस कट पे हमने निशान लगा दिया जो सेंटर है। अब हमने डेढ़ इंच की पट्टी लेनी है, जो कि हम बॉटम के कपड़े की लिए हमने। उसको रॉन्ग साइड से आपको लगाना है। अब यहाँ पे एक ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे। ये पट्टी मैंने इसके बॉटम पार्ट की ली है। अब इसे राइट साइड पे टर्न करेंगे। एक इंच के चौड़ी हमने इसे फोल्ड किया है। इससे आपकी लेंथ भी बढ़ जाएगी स्लीव की, अगर कम है तो। तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगी। हमने इसे उल्टा करके रखा है स्लीव को। यहाँ पे हमने कुर्ती को ऑलरेडी स्टिच किया हुआ है। अब नॉर्मली हमें स्लीव जैसे अटैच करते हैं वैसे ही अटैच करनी है। इस तरह से आर्मोल पे निशान लगा लेंगे। नीचे की ओर से हमने स्लीव की गोलाई लगानी है, तो जितनी आपकी गोलाई है उसका आधा लेना है और इस तरह से निशान लगा देंगे। उसके बाद आपको तिरछा इस तरह से करना है। तिरछा इसलिए करते हैं क्योंकि ये पफ वाली स्लीव है, ऊपर से लूज़ रहती है थोड़ा सा, तो आप चाहें तो फिटिंग के लिए थोड़ा तिरछा निशान लगा सकते हैं। अब इस तरह से आपको स्लीव को पकड़ना है। स्लीव का जो सेंटर है और जो सूट का सेंटर है वो आमने सामने होने चाहिए। ये दोनों सेंटर आपको मिलाते हुए लेने हैं और ये वाले सेंटर भी आपको मिलाते हुए लेने हैं। जो आपके आर्मोल की सिलाई है वो दोनों चीज़ की एक साथ होनी चाहिए और राउंड में आपको इसे स्टिच कर देना है। नॉर्मली जैसे हम स्टिच करते हैं वैसे ही, बस आपको सेंटर का ध्यान रखना है। यहाँ पे हमने दोनों स्लीव को अटैच कर लिया है, आप देख सकते हैं। इसका लुक कुछ इस तरह से नज़र आया है। हमने पहले कुर्ती को पहले स्टिच किया था, उसके बाद हमने स्लीव अटैच की है।
तो आप देख सकते हैं इसका फाइनल लुक जो है वो कुछ इस तरह से नज़र आने वाला है। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.